Friends, welcome back to Path Nursing Academy. आज का टॉपिक है Glasgow coma scale, जो है कि न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट टूल। कोई भी अगर न्यूरोलॉजिकल असेसमेंट करनी है तो सबसे पहले हमारे मन में जो आती है वो है Glasgow Coma Scale. तो चलिए जान लेते हैं ये चीज़ है क्या। सबसे पहले GCS scale was published by Graham Teasdale and Brian G Jennett in 1947 at University of Glasgow's Institute. तो ये स्केल पब्लिश्ड हुई थी 1947 में ग्लासगो इंस्टीट्यूट में, तो उसी के नाम से हुई है Glasgow Coma Scale. और पब्लिश्ड कौन किए थे? Graham Teasdale and Brian J Jennett ने। तो ये GCS scale का काम क्या है? The GCS scale is used to describe the general level of consciousness. तो हम क्या देखते हैं? General level of consciousness in patients with traumatic brain injury and to define broad categories of head injury. तो कोई भी अगर ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी हुई है या हेड इंजरी हुई है तो उसमें पेशेंट का कॉन्शियस लेवल क्या है और उसका ब्रेन का कंडीशन क्या है वो हम पता लगाने के लिए जो टूल का यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं GCS, यानी कि Glasgow Coma Scale. तो इसमें मिनिमम score क्या होती है? 3, मैक्सिमम score होती है 15। तो हम टूल क्या क्या है वो देख लेंगे। इसमें तीनों चीज़ हमें देखनी पड़ती है। एक है कि आई ओपनिंग रिस्पॉन्स, दूसरे है बेस्ट वर्बल रिस्पॉन्स, थर्ड है बेस्ट मोटर रिस्पॉन्स। तो ये तीनों हमको चेक करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम देख लेंगे आई ओपनिंग रिस्पॉन्स। इसमें हम क्या होते हैं, कुछ चीज़ हम चेक करते हैं, उसके हिसाब से हम score देते हैं पेशेंट को। तो सबसे पहले अगर पेशेंट आई ओपन स्पॉन्टेनियसली करती है तो उसे हम score देंगे 4। अगर उसे हम नाम से पुकारते हैं, यानी कि मिस्टर एक्स आप कैसे हैं, अगर वो आँख को खोलती है तो उसे हम देंगे score 3, क्योंकि वो स्पीच के, अगर हम स्पीच दे रहे हैं तभी आई ओपन वो कर रहे हैं। तो इसमें होता है टू पेन। तो अगर हम कोई भी पेशेंट का फिंगर नेल में जो नेल बेड है उसमें लुनुलर जो एरिया है उसमें अगर हम प्रेस करते हैं तो वो अगर आई ओपन करते हैं पेन होने के कारण से तो उसे हम score देंगे score 2। अगर वो कोई भी मतलब कुछ स्पीच दे रहे हैं या कुछ पेन दे रहे हैं, कहीं भी तरह से वो आई ओपन नहीं कर रहे हैं, रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं, तो उसे हम score देंगे 1। तो ये हो गया आई ओपनिंग रिस्पॉन्स। नेक्स्ट आती है बेस्ट वर्बल रिस्पॉन्स। पेशेंट को हम पूछेंगे कि आप कहाँ पे हैं, आज कौन सा महीने का कौन सा डेट है। अगर वो सही तरह से बता पाते हैं सब कुछ, यानी कि टाइम, प्लेस एंड पर्सन, तो हम उसे score देंगे 5। अगर वो लिटिल कंफ्यूज्ड है, बोलते हैं कि मैं आ, होटल में हूँ क्या, आ, आ, तो ये सही से नहीं बोल पाते, वो हॉस्पिटल में है लेकिन वो बोल रहे हैं कि मैं होटल में हूँ क्या, या वो लिटिल कंफ्यूज्ड है, तो उसके लिए हम score देंगे 4। इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स, वो सेंटेंस नहीं बोल रहे, इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स यानी कि सोच लीजिए आप पूछ रहे हैं कि आप कहाँ पे है, आप आज महीने का कौन सा डेट है या कौन सा महीना है, वो नहीं बता पा रहे, फिर भी वो बोल रहे हैं कुछ इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स, लाइक सोच लीजिए कि एप्पल, कार, होटल ऐसा कुछ बोल रहा है, तो इनअप्रोप्रिएट जो क्वेश्चन के साथ अप्रोप्रिएट नहीं जा रहा है तो उसे हम score देंगे थ्री, यानी कि वो इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स बोल रहे हैं। नेक्स्ट इनकम्प्रिहेंसिबल साउंड्स, कुछ साउंड्स वो कर रहे हैं जैसे कि आ, ऐसे कुछ साउंड कर रहे हैं, मतलब कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन बोल नहीं पा रहे हैं, सिर्फ साउंड निकल आ रहा है, तो उसे हम score देंगे score two. Last no response, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहे हैं तो उसे हम score देंगे वन। लास्ट देख लीजिए बेस्ट मोटर रिस्पॉन्स, इसमें क्या हो रहा है, ओबेज कमेंट्स। पेशेंट को हम बोल रहे हैं कि आप अपना मुंह ओपन कीजिए, तो वो वाइडली माउथ को ओपन कर रहा है, तो वो ओबे कर रहा है कमेंट को, तो उसे हम score देंगे six. Moves to localised pain, कोई भी अगर पेन स्टिमुली हम दे रहे हैं तो वो पेशेंट मूव कर रहे हैं, तो उसे हम score देंगे score फाइव। ओबे हम मतलब कुछ कमेंट दे रहे हैं तो वो ओबे अगर नहीं कर रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पेन देंगे कुछ लोकलाइज्ड पेन, तो उसी के कारण अगर वो मूव कर रही है, मोटर रिस्पॉन्स हो रहा है, तो उसे हम score देंगे score फाइव। ये चीज़ ध्यान में रखनी होगी। Next flexion withdrawal from pain. Pain में क्या होता है, कोई भी अगर सोच लीजिए आग है या कुछ शार्प चीज़ है जिसे हम आ, उसको उंगली पे मतलब टच कर रहे हैं तो वो क्या होगा, फ्लेक्शन हो जाएगा, फ्लेक्शन विड्रॉल हो जाएगा फ्रॉम पेन। तो इसे हम अगर वो कॉन्टिन्यूसली हो रहा है, स्पॉन्टेनियसली हो रहा है, तो उसे हम score देंगे फोर। एबनॉर्मल फ्लेक्शन जो है कि डीकॉर्टिकेट, इसमें देखिए डीकॉर्टिकेट सी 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 है ना, डीकॉर्टिकेट, सी मतलब क्या है, सी सेपेट कुछ फ्लेक्शन हो रहा है, उसका आर्म उसका लेग कुछ सी सेपेट फॉर्म कर रहा है, मतलब वो फ्लेक्शन जो हो रहा है वो एबनॉर्मल है। तो उसमें हम क्या सोच सकते हैं कि स्पाइनल ट्रैक्ट में या सेरिब्रल हेमिस्फीयर में कुछ प्रॉब्लम आई है, तो उसी के कारण से एबनॉर्मल फ्लेक्शन हो रहा है, तो उसे हम score देंगे थ्री। वैसे ही एबनॉर्मल एक्सटेंशन, इसमें देखिए डी सेरिब्रेट ई ई ई है ना कुछ ज़्यादा, तो ये मैं याद रखने के लिए बोल रही हूँ। ई मतलब क्या है, ई सेपेट कुछ एक्सटेंशन हो रहा है, उसका हैंड्स लेग्स कुछ ई शेप फॉर्म कर रही है जो एबनॉर्मल एक्सटेंशन है, तो उसे मैं score दूंगी टू। लास्ट में क्या है, नो रिस्पॉन्स, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है, तो उसमें score दूंगी वन। तो ये हो गया तीनों चीज़ सब मिला के हो जाता है। बेस्ट रिस्पॉन्स अगर मतलब सभी में score हाईएस्ट मिलते हैं तो हो जाएगा फिफ्टीन। कोमाटोस क्लाइंट के लिए होगा क्या, एट और लेस। टोटली अनरेस्पॉन्सिव के लिए हो जाएगी थ्री। इसमें और एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि कैसे हम लोग एसेस करेंगे, फिर जो उसकी जितना score हुई है उसमें हम कैसे पेशेंट का एसेस करेंगे, तो सब इसीलिए देख लीजिए score अगर थ्री होती है तो उसका हो जाएगा सीवियर न्यूरोलॉजिकल डैमेज। score अगर तीन आती है तो उसका मतलब है पेशेंट का न्यूरोलॉजिकल डैमेज सीवियर हुई है।
सेवन मतलब क्या है, पेशेंट कोमा कंडीशन में है। एट टू ट्वेल्व अगर score आती है तो उसका मतलब है पेशेंट का मॉडरेट न्यूरोलॉजिकल इम्पेयरमेंट हुई है। थर्टीन टू फोर्टीन अगर score आती है तो उसका मतलब है पेशेंट का माइनर न्यूरोलॉजिकल इम्पेयरमेंट हुई है। और अगर फिफ्टीन score आती है तो उसका मतलब है पेशेंट फुली कॉन्शियस है, ओरिएंटेड है। तो वैसे ही हम score के हिसाब से पता लगा सकते हैं कि पेशेंट का न्यूरोलॉजिकल कंडीशन का स्टेटस कैसा है। तो इसी के लिए GCS score को अच्छे से जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम देख लेंगे ये तीनों चीज़, और तीनों चीज़ को हमें याद रखनी पड़ेगी, उसके हिसाब से हमें score देनी होगी, फिर हम पता लगा सकते हैं कि पेशेंट का कंडीशन कैसे है। फिलहाल subscribe Path Nursing Academy and thank you for watching the video. और भी वीडियो में लेके आऊँगी, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट या कौन सा टॉपिक के ऊपर आप लोग वीडियो चाहते हैं, मैं कोशिश करूँगी वो जल्दी से लेके आने के लिए। Thank you.